जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि बैकरोल ने रोबोट क्लैन के स्पेसशिप के डिफेंस सिस्टम को बीट कर दिया था और बबाता ने फिर उस स्पेसशिप को हैक करते हुए उसके सारे के सारे डिफेंस सिस्टम्स ऑफ कर दिए थे। जैसे ये बात लुओ फैंग और उसकी पूरी टीम को मालूम होती है तो वो सभी के सभी फ्लाई करते हुए स्पेसशिप के अंदर चले जाते हैं। अब आगे एपिसोड स्टार्ट होता है, हम देखते हैं कि लुओ फैंग और उसकी पूरी टीम स्पेसशिप के अंदर आ चुके थे, जहां पर आकर वो स्पेसशिप को देखने लगते हैं और देखने के साथ साथ ये लोग चलते हुए सीधा कंट्रोल रूम में पहुंच चुके थे, जहां पर बैकरोल पहले से ही इनका इंतजार कर रहा था। इनके वहां पर आते ही बैकरोल लुओ फैंग को ग्रीट करता है। ये सभी बड़े ही गौर के साथ कंट्रोल रूम को देखते हुए उसकी तरफ आगे बढ़ रहे थे कि तभी हम देखते हैं कि बबाता भी वहां पर आ चुकी थी और वो भी कंट्रोल रूम को चेक कर रही होती है और उसे मालूम होता है कि ये कंट्रोल रूम तो बहुत समय से बंद पड़ा हुआ है, इसीलिए वो इस कंट्रोल रूम को एक्टिवेट करना शुरू कर देती है, जिसे हम देखते हैं कि उसने कुछ ही समय में एक्टिवेट कर भी दिया था और उसे एक्टिवेट होता हुआ देखकर वो थोड़ी सी चौंक भी चुकी थी। लुओ फैंग और पूरी टीम की भी यही हालत थी, वो भी एकदम से हैरान हो जाते हैं। सिस्टम के एक्टिवेट हो जाने के बाद बबाता कहती है, चलो सबसे पहले इसकी प्रोटेक्शन शील्ड को चेक करते हैं। जैसे ही वो इसकी प्रोटेक्शन शील्ड की डिटेल्स के बारे में जानती है तो ये देखकर वो काफी ज्यादा खुश हो गई थी। वाओ, ये प्रोटेक्शन शील्ड तो परफेक्ट है। साथ ही हमें उस प्रोटेक्शन शील्ड का एक डेमो भी दिया जाता है, उसके बारे में बबाता हमें और डिटेल में बताती है। सरप्राइजिंगली इस प्रोटेक्शन शील्ड का लेवल बहुत ही ज्यादा हाई है। ये एनर्जी शील्ड ई नाइन लेवल के अटैक्स को भी बड़ी ही आसानी से बर्दाश्त कर सकती है, जो कि वाकई में ही इम्प्रेसिव है। वॉरियर लीशन भी कहते हैं ई नाइन लेवल, यानी कि उन्हें कुछ भी समझ नहीं आया था कि आखिर ये ई नाइन लेवल है क्या। तो बबाता उन्हें समझाती है, इसका मतलब है कि इमोर्टल लेवल के वॉरियर के अलावा कोई भी इस प्रोटेक्शन शील्ड को डैमेज नहीं कर सकता। क्यों है ना ये जबरदस्त? सभी लोगों के मुंह खुले के खुले रह जाते हैं और वो कहते हैं इतनी ज्यादा स्ट्रॉन्ग। तभी बबाता उस स्पेसशिप को और भी चेक करने लगती है और कहती है, वाओ, इसका प्रोपल्शन सिस्टम भी एकदम परफेक्ट है। इस स्पेसशिप का इंजन और इसकी स्पीड हमारे जुन्मू प्लेनेट से कमतर नहीं है। ये कहते साथ साथ बबाता ने कंट्रोल रूम में मौजूद बड़े से क्रिस्टल कोर को एक्टिवेट कर दिया था, जिन्हें देखकर लुओ फैंग और सभी लोग हैरान हो रहे थे कि ये कितना बड़ा क्रिस्टल कोर है। हमें भी दूर से इस क्रिस्टल कोर का साइज दिखाया जाता है, जो कि वाकई में ही बहुत बड़ा था। मेरे ख्याल से स्पेसशिप को चलने के लिए एनर्जी यही क्रिस्टल कोर प्रोवाइड करता है। अब इस सब के बाद बबाता इस स्पेसशिप के वेपन सिस्टम को चेक करने लगती है कि आखिर वो कितने ज्यादा खतरनाक है। चेक करने पर बबाता के सामने स्पेसशिप के वेपन सिस्टम की सारी डिटेल्स आ जाती हैं, जिसमें ई थ्री लेवल की लेजर कैनन्स के नाइन यूनिट्स थे और साथ ही हमें इन लेजर कैनन्स का एक डेमो भी दिखाया जाता है, जिन्हें आप स्क्रीन पर देख ही सकते हैं। बबाता उन्हें देखते हुए कहती है, not bad. और फिर ऐसे ही उस स्पेसशिप की और भी ज़्यादा डिटेल्स को चेक करते करते बबाता को एक बहुत ही खतरनाक वेपन नजर आता है, जिसे देखते हुए वो बहुत ही ज़्यादा शौक हो गई थी और कहती है, ओ my God, यहाँ पर तो स्टार डिस्ट्रॉयर कैनन्स भी हैं। उसकी इस बात पर फैंग भी उससे पूछता है, स्टार डिस्ट्रॉयर कैनन? तो बुबाता उसे बताती है, जैसा कि इसके नाम से पता चलता है, इस वेपन का एक शॉट पूरे के पूरे प्लेनेट को डिस्ट्रॉय कर देता है। साथ ही हमें यहाँ पर इसका भी एक डेमो दिखाया जाता है, जिसमें जब ये लेजर कैनन चलती है तो वो वाकई में ही पूरे के पूरे प्लेनेट को कुछ ही सेकंड में टुकड़े टुकड़े कर देती है। इस वेपन की इतनी ज्यादा तबाही को देखकर लुओ फैंग और वहाँ पर मौजूद सभी लोग बहुत ही ज्यादा हैरान हो चुके थे और साथ ही साथ वो खुश भी हो रहे होते हैं, क्योंकि इतने ज्यादा खतरनाक वेपन्स उनके हाथ लगे हैं। अब इसके बाद वो बाता लुओ फैंग से कहती है, लुओ फैंग, इस स्पेसशिप की वैल्यू यूनिवर्स में मौजूद सभी ट्रेजर्स से कहीं ज्यादा है। बबाता की ये बात सुनकर ये सभी लोग इतने ज्यादा खुश हो चुके थे कि इनकी खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं था। और फिर इसके बाद वो कहती है, चलो अब मैं स्पेसशिप के डिटेक्शन सिस्टम को चेक करती हूँ, क्या वो काम कर भी रहा है या नहीं। जैसे वो बाता उसे चेक करती है तो वो भी ये देखकर बहुत ही ज्यादा हैरान हो गई थी कि इस स्पेसशिप का डिटेक्शन सिस्टम तो बहुत सारे एरिया को कवर करता है। डिटेक्शन सिस्टम चेक करने के दौरान बबाता को एक और चीज मालूम हो जाती है कि कुछ स्पेसशिप्स अर्थ की तरफ बढ़ रहे हैं, इसीलिए वो जल्दी से फैंग को बताती है, दो स्पेसशिप बड़ी तेजी के साथ अर्थ की तरफ आ रहे हैं। जिस पर फैंग चौंकते हुए कहता है, क्या नोलांसन्स इतनी जल्दी यहाँ पर कैसे आ सकते हैं? फैंग ये बोल रहा होता है कि तभी बुबाता ने उनके सामने मॉनिटर पर इन दोनों स्पेसशिप्स की डिटेल्स निकाल दी थी, जिन्हें देखते हुए बैकरुल कहता है, नहीं, ये नोलांसन क्लैन के स्पेसशिप्स नहीं हैं। इस पर फैंग और बाकी सभी भी सोच में पड़ गए थे कि अगर ये नोलांसन क्लैन के स्पेसशिप नहीं है तो फिर ये कौन है। साथ ही हमें यहाँ पर दिखाया जाता है कि इस रोबोट क्लैन के स्पेसशिप का कंट्रोल रूम इतना ज्यादा एडवांस था कि वो बातें इनके सामने पूरा का पूरा सोलर सिस्टम बना देती है और उसमें हो रही एक एक हलचल, यानी कि ये दोनों स्पेसशिप जैसे जैसे अर्थ के पास पहुंच रहे थे सेम वैसे ही वहां पर दिखाए जा रहे थे, मानो कि जैसे ये सब कुछ उनके सामने रियल हो, यानी कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं लग रहा था कि ये होलोग्राम है। उसे देखते हुए लीडर होंग फैंग से कहते हैं, जब लास्ट टाइम हमने चेक किया था तो तभी हमें मालूम हो गया था कि नोलांसन्स के स्पेसशिप के अलावा दो और स्पेसशिप्स हैं जो हमारी तरफ बढ़ रहे थे। मेरे ख्याल से ये वही दोनों स्पेसशिप्स हैं जो कि नोलांसन से पहले ही हम तक पहुंच चुके हैं। उनकी ये बात सुनकर फैंग और वॉरियर लीशन भी सोचने लगते हैं, हाँ ये वही हो सकते हैं। वो बाता फैंग के पास आते हैं और उससे कहती है, चाहे जो भी हो, परेशानी की बात यह है कि हमारी अर्थ की लोकेशन अब एक्सपोज्ड हो चुकी है। इन फ्यूचर अर्थ पर और भी बहुत सारे अलग अलग क्लैन से वॉरियर्स आएंगे, इसीलिए तुम लोगों को होशियार रहना होगा, वरना मुझे डर है कि कुछ भी हो सकता है। बबाता की ये बात सुनकर ये सभी लोग सोच में पड़ गए थे। तो अब लुओ फैंग अपना पंच बनाते हुए कहता है, अगर ऐसा है तो ऐसे हालात को होने से रोकने के लिए हमें अर्थ की सराउंडिंग्स पर और भी ज्यादा ध्यान देना होगा, ताकि अगर कोई यहाँ पर आने की कोशिश करे तो हम उसे पहले ही खत्म कर दें। ये सब फैंग काफी ज्यादा सीरियस होकर बोल रहा होता है। अब इसके बाद ये सभी लोग अपने एयरक्राफ्ट में बैठकर स्पेस में आ गए थे और ये लोग उन दोनों स्पेसशिप्स को अर्थ पर पहुंचने से पहले ही रोकने के लिए जा रहे होते हैं। स्पेसशिप के अंदर बुबाता लुओ फैंग से कहती है, वो स्पेसशिप्स जो हमारी तरफ बढ़ रहे हैं उनका लेवल ज्यादा हाई नहीं है और उसमें मौजूद वॉरियर्स वो भी स्टार लेवल पर हैं, क्या मैं उन्हें हैक करूं? तो फैंग उससे कहता है, इसकी कोई जरूरत नहीं। और फिर वो बैकरुल को आवाज़ देते हुए कहता है, बैकरुल, जिस पर बैकरुल सब कुछ समझ चुका था कि अब उसे ही इस मामले को संभालना है, इसीलिए वो कहता है, जी बॉस।
अब सीन कट होता है और दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है उस स्पेसशिप का सीन जिसमें दूसरे प्लेनेट से आए हुए वॉरियर्स होते हैं। वो लोग जैसे ही अर्थ को देखते हैं तो कहते हैं फाइनली हम यहाँ पर पहुंच ही आए। वो ये कहते हुए खुश हो ही होते हैं कि तभी अचानक से वो अपने सामने बैकरुल को देखते हैं, जिसे देखकर वो हैरान हो गए थे। अब इससे पहले कि वो अपने स्पेसशिप को रोक पाते या कुछ कर पाते, तभी उनका स्पेसशिप बैकरुल के साथ जाकर टकरा गया था। और हम देखते हैं कि बैकरुल ने तो उनकी इतने ज्यादा तेज स्पीड के साथ चलते हुए स्पेसशिप को सिर्फ अपने एक पाँव से रोक लिया था और फिर अपने उसी पाँव से जोरदार झटका देते हुए उसे दूर धकेल दिया था। उसके ऐसा करने की वजह से ये स्पेसशिप गोल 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 घूमते हुए दूर जाने लगता है। और रही बात स्पेसशिप के अंदर मौजूद लोगों की, तो क्योंकि वो लोग अपनी अपनी सीट्स पर नहीं बैठे थे और उन्होंने सीट बेल्ट भी नहीं लगाया था, इस वजह से वो भी स्पेसशिप के साथ साथ उसके अंदर गोल गोल घूम रहे होते हैं। और जब स्पेसशिप रुकता है तो हम देखते हैं कि उन्हें तो दिन में ही तारे नजर आ गए थे। अब फैंग और उसकी टीम ने इन्हें चारों तरफ से घेर लिया था, तो वो लोग खड़े होते हुए स्पेसशिप के अंदर से इन्हें देखने लगते हैं कि इसी बीच बबाता लाउड स्पीकर को ऑन करती है। तो लुओ फैंग कहता है, जो कोई भी स्पेसशिप के अंदर है बाहर आओ। फैंग की ये बात सुनकर स्पेसशिप में मौजूद वो वॉरियर बहुत ही ज़्यादा गुस्से में आ जाता है और कहता है, ये अर्थ का रहने वाला कुछ ज़्यादा ही एरोगेंट नहीं बन रहा। उसे फैंग पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा था, इसीलिए वो अपना पंच टेबल पर मारता है और साथ ही खड़े होते हुए अपने वाइस कैप्टन से कहता है, जल्दी से लेजर वेपन्स को रेडी करो। जिस पर उसका वाइस कैप्टन भी सेम ऐसा ही करता है और लेजर कैनन्स को चार्ज करने लगता है। ये देखकर वो वॉरियर एक टेढ़ी सी स्माइल देता है, क्या मैं देखता हूँ कि तुम लोग कैसे हमें रोकते हो। लेजर कैनन्स को एक्टिवेट होता हुआ देखकर फैंग बैकरुल को एक आवाज देता है, तो बैकरुल भी समझ चुका था कि मुझे क्या करना है, इसीलिए वो अपनी स्वॉर्ड को बाहर निकालते हुए सिर्फ एक हल्का सा स्लैश लगाता है और इसी छोटे से स्लैश की वजह से उनके स्पेसशिप की प्रोटेक्शन शील्ड और ऊपर की छत पूरी तरह से उड़ जाती है, जिसकी वजह से स्पेसशिप के चैम्बर में मौजूद सारा सामान भी बाहर आने लगा था और उनके मॉनिटर पर हर तरफ वार्निंग आने लगती है कि स्पेसशिप बुरी तरह से डैमेज हो गया है। तभी फैंग उनसे कहता है, यूनिवर्स लेवल का ब्रेक थ्रू करने से पहले इस यूनिवर्स में मौजूद सभी ह्यूमन क्लैन ज्यादा देर तक जिंदा नहीं रह सकेंगे। फैंग की ये सारी बातें सुनने के साथ साथ हम देखते हैं कि वो दूसरे प्लेनेट से आए हुए लोग जल्दी से अपने स्पेसशिप को रिपेयर करने में लगे हुए थे और इनकी इतनी ज्यादा पावर्स को देखकर ये लोग पहले ही काफी ज्यादा डर चुके हैं। तभी फैंग उनसे कहता है, मेरा अंदाजा है कि तुम लोग अपनी फैमिलीज को खोना नहीं चाहते और ना ही किसी दूसरे प्लेनेट पर मरना चाहते हो, राइट? यहाँ पर फैंग ये बोल रहा था, जबकि दूसरी तरफ बैकरुल अपनी दोनों स्वॉर्ड्स को बाहर निकालकर हमला करने के लिए एकदम तैयार हो चुका था। बैकरुल को इस तरह से हमला करने के लिए एकदम तैयार हुआ देखकर स्पेसशिप में मौजूद वो वॉरियर बहुत ज्यादा डर गया था और सोचने लगता है कि मैं क्या करूं, क्या करूं, क्या करूं, कि तभी उसके माइंड में कुछ आता है और वो फिर से एक टेढ़ी सी स्माइल करते हुए अपने पास खड़े हुए वॉरियर से कहता है, जल्दी करो, बाहर जाओ। जिस पर वो कहता है, पर कैप्टन, तो इस पर वो उसे धक्का लगाने लगता है और कहता है, बकवास करना बंद करो, जल्दी जाओ। पर क्योंकि वो नहीं जा रहा था इसलिए कैप्टन उसकी बैक पर एक किक करते हुए उसे वहां से भगा देता है, जिसकी वजह से उस वॉरियर को मजबूरन फैंग के सामने आना ही पड़ता है। तो अब वो वॉरियर डरते डरते खुद को फैंग के सामने इंट्रोड्यूस करता है, हम हीलियोंगशन किंगडम के बोटरे क्लैन से आए हैं। ये सब वो कांपती हुई आवाज के साथ बोल रहा था। इस पर फैंग उसे कहता है, मैं अर्थ का ओनर हूँ लुओ फेंग और अर्थ थ्री एक्स माउंटेन के प्रोटेक्शन के अंडर है और हम लोग थ्री एक्स माउंटेन से हैं। यहाँ अर्थ पर किसी भी आउटसाइडर को आना अलाउड नहीं है। अब सब कुछ जानने के बावजूद भी अगर तुमने दोबारा यहाँ पर आने की जुर्रत की तो ना सिर्फ मैं बल्कि थ्री एक्स माउंटेन भी तुम्हें सजा देगा। फैंग की ये बात सुनकर स्पेसशिप में मौजूद वॉरियर जो इनका कैप्टन है वो तो बहुत ही ज्यादा डर गया था और अपने वॉइस कैप्टन से कहता है जल्दी करो जल्दी करो यहाँ से भागो। जबकि वो वॉरियर जो कि लुओ फैंग के सामने था वो कहता है जी मैं समझ गया, हम अभी यहाँ से जाते हैं। ये कहते हुए वो तेजी के साथ अपने स्पेसशिप में चला गया था और वो स्पेसशिप भी फौरन वहां से निकल जाता है। वॉरियर लीशन उनके चले जाने के बाद फैंग से कहते हैं इन लोगों की वजह से अब सभी पार्टीज को पता चल जाएगा कि हमारे पास यूनिवर्स लेवल की पावर है, इसीलिए अब कोई और हमें परेशान करने की हिम्मत नहीं करेगा। इवन नोलांसन्स भी लापरवाही से इस एरिया में नहीं आएंगे। वो ये बात बता ही रहे थे कि तभी वहां पर मिस्टर वू आ जाते हैं, जिन्हें देखकर वॉरियर लीशन एकदम से डर गए थे। तभी वो वॉरियर लीशन के कंधे पर हाथ रखते हुए कहते हैं तुम अभी बहुत यंग हो, जो बात तुम कर रहे हो ये सिर्फ लो लेवल के वॉरियर्स के लिए ही रुकावट बनेगी और जब ये न्यूज़ फैलेगी तो ये ताकतवर लोगों की अटेंशन को तुम्हारी तरफ अट्रैक्ट करेगी। जिस पर लीडर होंग कहते हैं राइट। तभी मिस्टर वू वॉरियर लीशन से और भी कहते हैं तो एहतियात के तौर पर लीशन तुम्हें मेरे साथ ट्रेनिंग करनी चाहिए। मिस्टर वू की इस बात पर बबाता वहां पर आ चुकी थी और वो उससे कहती है ट्रेनिंग? तुम क्या सिर्फ ट्रेनिंग के बारे में ही जानते हो? तुम्हें क्या लगता है क्या एक या दो लेवल बढ़ाना स्ट्रॉन्गेस्ट पीपल्स के सामने यूजफुल होगा? अगर करना है तो कुछ ढंग का करो। ये सब बबाता उसे काफी अग्रेशन के साथ बोल रही थी, जिस पर मिस्टर वू भी चिढ़ते हुए कहते हैं तो तुम ही बताओ ट्रेनिंग के अलावा क्या कोई और तरीका है? ये कहते हुए वो दोनों एक दूसरे के साथ टकराने लगे थे, यानी कि दोस्तों इन दोनों की आपस में बिल्कुल भी नहीं बनती। फैंग भी उनकी ये लड़ाई देखकर भी लाइक क्या करूं मैं इनका। तभी वो अपने सामने देखता है जहां पर अटूका उन दूसरे वॉरियर्स के छोड़े गए सामान में कुछ यूजफुल ढूंढ रही थी। काफी देर तक ढूंढने के बाद भी उसे कुछ भी ढंग का नहीं मिलता, इसलिए वो बहुत चिड़ी हुई थी कि इतने में उसके फेस पर आकर एक चिप लगती है। वो उसे पकड़कर देख ही रही थी कि तभी फैंग अपनी स्पिरिचुअल पावर को यूज करते हुए उसके हाथों से ले लेता है और उसे हैरानी से देखने के बाद अपने रिस्ट डिवाइस में इंसर्ट करता है कि आखिर इसमें है क्या। इंसर्ट करते ही उसके सामने एक बड़ी सी स्क्रीन आ जाती है और हमें यहाँ पर यह नहीं दिखाया जाता है कि स्क्रीन में क्या था। बबाता उसे देखते हुए कहती है ओह हाँ ये रहा एक तरीका। उसके ये कहते ही ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है।